जिम बिजनस शुरू करने के लिए क्या करें? अगर आप भी जिम बिजनस शुरू करना चाहते हैं तो सबसे पहले येग डिसाइट करें कि आप इस तरह का जिम खोली की सोच रहे हैं काडियो उपकरण या वेट लिफ्टिंग वाला जिम या फिसनेस सेंटर वाला जिम फिटनेस सेंटर वाला जिम, फिटनेस सेंटर कार्डियोप करन और वेट लिफ्टिंग वाले जिम से थोड़ा महंगा होता है, ऐसे में जिम में वजन बढ़ाना, घटाना, योगासन, गुट डाइट, फिटनेस एक्टिविटी, डांस, मार्शल आर्ट, एरोबिक्स आदी कर आपका बिजनस का होगा, आप किस तरह की सर्विस प्रोवाइट कराएंगे, आपकी लागत कितनी होगी, कि इन जेंडर के लोगों को आप टागेट करेंगे आदी, इस तरह की सवालों को ध्यान में रखकर एक बिजनस मॉडल बनाए, फिर इस मॉडल के हिसाब से आप अप जान रखें कि किस तरह की ओडियंस आपका पहला टार्गेट है, रिजिस्ट्रेशन और लाइसेंस यो तो जिम खोलने के लिए कोई लाइसेंस की आवशकता नहीं है, फिर भी यदि आप अपने बिजनस को बड़े स्केल पर शुरू करना चाहते हैं और अपने बविश्य म आवश्य कराएं, लोकल पुलिस से क्लेरेंस सेहमती लें, इस तरह से परमिश्य लेने के बाद आप अपने बिजनस की शुरूआत कर सकते हैं, जिम शिरू करने के लिए आवश्य को पकरन, ट्रेड मिल, बेंच प्रेस, लेक प्रेस, लेक प्रेस, लेक पुल डाउन, बटर का विशेश ध्यान रखें, आप इन उपकरनों को बड़े शेहर के किसी भी शूरूम से खरीच सकते हैं, कई बड़ी कंपनियां इन उपकरनों का निर्मान करती हैं, आप चाहें तो लोकल से भी इसे बनवा सकते हैं, अपने बिजनस का प्रचार और प्रसार करें, किसी भी बिजनस को सफल बनाने के लिए जरूरी है ग्राहा यदि आपका ग्राहा काधिक है तो आप अपनी सर्विस को समय समय पर अपडेट भी कर सकते हैं और बविशी का प्लान भी बना सकते हैं प्रोमोशन के लिए आपको इन चीजों पर सबसे पहले फोकस करना होगा टेंपलेट बैनर, होडिंग्स, विस्टिंग कार्ट जादी से अपने बिजनस का प्रोमोशन कर सकते हैं निवेश की लागत आप किस लेवल पर बिजनस शुरू कर रहे हैं इस पर आपका निवेश अधारित होगा यदि आप 2500 से 3000 स्क्वेर फीट के एरिया में बिजनस शुरू करते है तो 70 लाग से 80 लाग तक का खर्चाएगा आप इससे बड़ी जगा पर बिजनस शुरू करते हैं तो एक करोड तक का निवेश में आप बेहत अच्छे से अपना बिजनस शुरू कर सकते हैं लेकिन इस बिजनस में इतनी अधिक राशी में एक बार ही निवेश करना होगा ज इस बिजनस को करने के लिए मांकेट की अच्छी समझ हो मांकेट में किसकी डिमांड अधिक है वो किस चीश की अधिक कमी है इस पर आपको अच्छी जानकारी होनी चाहिए अपने आस-पास के इलाके में रिजर्च करें कि क्या औफर चल रहे हैं अच्छी अच्छी आफर और पैकेज बनाएं जिससे कस्टमर आकर्शित हों डाइटीशन फिसलिटीज टीम बात मेडिटेशन फिसलिटी कंसल्टिंट फिसलिटी आदी का भी अलग से बंदोबस करें आप जिस जगह अपना जिम खूल रहे हैं उस जगह के बारे में अच्छे से जानकारी जुटा ले आप जिन मशीनों को इस्तेमाल मिला रहे हैं उनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए अपना बिजनेस के ब्रैंट की तरह ही शुरू करें जिससे इस ब्रैंट में किसी भी तरह की कमी न रह पाए तो दोस्तों आप इस तरह से अपना जिम बिजनेस शुरू कर सकते है इससे जूड़ी कोई और जानतारी के लिए अपना सवाल कमेंट बॉक्स में पोस्ट करें, जलती आपके सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे.